हेलो गुड इवनिंग गाइस, स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल Career Nirmaan में। दोस्तों आज के लिए एक ज़रूरी अपडेट है आप सभी के लिए। ये नोटिफिकेशन आया है ऑनलाइन एग्जामिनेशन के लिए जो मार्च के मंथ में शेड्यूल हुए हैं, तो उसकी डिटेल्स आ गई हैं। इसमें कौन-कौन से एग्ज़ाम है मैं बताता हूँ आपको। सबसे पहले most awaited assistant teacher primary, ये है डीओई वाला जो कि सात मार्च को है, तीन शिफ्टों में होगा, बयालीस बटा इक्कीस। फिर आठ तारीख को असिस्टेंट इंजीनियर पोस्ट कोड चौदह बटा इक्कीस, फिर सिक्योरिटी सुपरवाइज़र छब्बीस बटा इक्कीस। उसके बाद में तेरह तारीख को होगा सिक्योरिटी सुपरवाइज़र और ड्राफ्ट्समैन ग्रेड वन। उसके बाद में सोलह तारीख को जूनियर इंजीनियर और बाकी दो शिफ्ट में असिस्टेंट टीचर प्राइमरी डीओई वाला। उसके बाद में बीस तारीख को होगा असिस्टेंट टीचर प्राइमरी डीओई वाला। फिर सेकंड शिफ्ट में फार्मासिस्ट होम्योपैथी, फिर तीसरी शिफ्ट में होगा असिस्टेंट डायरेक्टर इन डूसिब। फिर इक्कीस तारीख को जेई के होंगे तीनों शिफ्ट में दिल्ली जल बोर्ड में। बाईस को तीनों शिफ्ट में होगा लैब अटेंडेंट का। फिर तेईस तारीख में पहली शिफ्ट में लैब अटेंडेंट और कारपेंटर सेकंड क्लास, और सेकंड और थर्ड शिफ्ट में assistant teacher primary in NDMC. इसकी पोस्ट कोड सैंतालीस बटे इक्कीस थी। उसके बाद में चौबीस तारीख की तीनों शिफ्ट में यही सैंतालीस बटे इक्कीस वाला होगा। फिर पच्चीस तारीख की तीनों शिफ्ट में भी यही होगा। छब्बीस तारीख में भी सेम होगा। सत्ताईस तारीख में फिर से डीओई वाला। फिर उनतीस में भी सेम, तीस में भी सेम डीओई वाला बयालीस बटे इक्कीस, ठीक है। उसके बाद में कुछ ज़रूरी इन्फॉर्मेशन क्या है, आपको अपना ईमेल एड्रेस और मोबाइल नंबर अपडेट कर देना है, वेबसाइट पे जाके कर सकते हैं। जो भी डिटेल्स होंगी आपके एग्ज़ाम सेंटर, डेट और टाइमिंग से रिलेटेड वो आपके एडमिट कार्ड में होगी। उसके बाद में डिटेल्ड इंस्ट्रक्शन वेबसाइट पे जारी कर दिए जाएँगे, जैसे ही जारी होंगे मैं आपको बता दूंगा। फर्दर इन्फॉर्मेशन के लिए आपको ओ ए आर एस पोर्टल को विजिट करते रहना है। आपको मोबाइल नंबर पे भी अपडेट किया जाएगा, आपका जो रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर है उस पर भी इन्फॉर्म करा जाएगा कि आप अपने एडमिट कार्ड डाउनलोड कर सकते हैं। आपको सारे मेजर्स फॉलो करने हैं COVID nineteen safety related measures including wearing face mask, social distancing, ठीक है। तो इसमें ज़रूरी इन्फॉर्मेशन क्या थी, असिस्टेंट टीचर प्राइमरी वाली। ये मोस्ट अवेटेड एग्ज़ाम था, काफ़ी बच्चे पूछ रहे थे कब होगा, सितंबर में होगा, मार्च में होगा। हालांकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था कि अप्रैल या मार्च में शायद हो जाए, क्योंकि सितंबर तो काफ़ी देर हो जाएगा और सितंबर वाला जो है वो कंबाइंड एग्ज़ाम है, ये वाला कंबाइंड नहीं है, इसलिए एक साथ नहीं करा सकते थे। तो इसलिए अप्रैल या मार्च में सोच रहा था मैं, लेकिन मार्च में फिर भी जल्दी करा लिया इन्होंने। दूसरी चीज़, बीएड वाले केस का क्या हुआ? बीएड वाला केस अभी भी चल रहा है। बाकी बच्चों को अलाउ कर दिया था, दो बच्चों को जिन्होंने केस करा था कि आप ऑफलाइन अपना फॉर्म सबमिट कर सकते हैं, लेकिन आपका जो रिजल्ट होगा वो subject to outcome of court case होगा।
कोर्ट जो डिसाइड करेगी उसी के हिसाब से डिसाइड होगा कि आपको ज्वाइनिंग मिलेगी या नहीं मिलेगी, ठीक है। और चीज़ क्या ध्यान रखनी है आपको, देखो अलग अलग शिफ्ट में पेपर हो रहा है, इसका मतलब नॉर्मलाइजेशन भी हो सकता है। तो अपने अटैम्प्ट इस हिसाब से रखें कि नॉर्मलाइजेशन हो भी तो आपको ज़्यादा नुकसान ना झेलना पड़े। आपकी शिफ्ट आसान आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा अटैम्प्ट करें, कोशिश करें सेफ स्कोर से थोड़ा ऊपर ले जाएं। शिफ्ट टफ भी हो तो भी कोशिश करें 110 के अराउंड आप अटैम्प्ट कर पाएँ। एक्यूरेसी अच्छी रखें, ज़्यादा तुक्का मारने की ज़रूरत नहीं है, एक्यूरेसी अच्छी रखेंगे तो आपके सिलेक्शन के चांसेस बढ़ जाएंगे। सीटें कम हैं तो जनरल वाले कोशिश करें 130 के अराउंड आप नंबर ला पाएँ, बाकी भी उसी के प्रपोर्शन में नंबर लाएँ। ओबीसी के 10 नंबर थोड़े कम हो जाते हैं, एससी एससी एसटी के भी नंबर थोड़े कम हो जाते हैं, ठीक है। इसके अलावा आपको कोई इन्फॉर्मेशन चाहिए आप कमेंट बॉक्स में लिख सकते हैं। ठीक है दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। धन्यवाद।